तो फ्रेंड्स, होली के बाद स्किन पर से रंग छुड़ाने की टेंशन बिल्कुल न लें। इसके लिए आप ये उपटन बनाएँ। ये बहुत ही आसानी से आपकी स्किन से रंग को निकाल देगा। इसके लिए आपको दो चम्मच आटा लेना है। आटा एक बहुत ही अच्छा स्क्रब का काम करेगा। और इसमें अब हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच दही। दही में लैक्टिक एसिड होता है जो हमारी स्किन पर लगे हुए किसी भी तरह के दाग धब्बे को अच्छी तरह से छुड़ाने का काम करता है। तो फ्रेंड्स, इस उपटन को आप अपने चेहरे के अलावा अपने हाथों और पैरों का भी रंग छुड़ाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। रंग उतारने के लिए आप अपने चेहरे को साबुन या झावें से ज़ोर ज़ोर से रगड़ें नहीं। इससे रंग तो कम निकलता है, लेकिन स्किन को ज़्यादा नुकसान पहुँचता है। तो फ्रेंड्स, उपटन में जो थर्ड इंग्रेडिएंट डालना है वो है हल्दी। हल्दी आपको एक चुटकी ही लेनी है। उपटन में आप आटे की और दही की क्वांटिटी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन हल्दी एक चुटकी ही लेनी है। और इसमें डालेंगे एक ऑयल। ये मैंने नारियल का तेल लिया है, आप इसमें कोई भी ऑयल ऐड कर सकते हैं। और इस, इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करें। और इसके अलावा अगर आपको ये पेस्ट गाढ़ा लगता है तो आप इसमें रोज़ वाटर डालकर इसको थोड़ा पतला कर सकते हैं, ताकि ये स्किन पर अच्छी तरह से लग सके। बहुत ज़्यादा थिक पेस्ट होगा तो उसे भी हमें स्किन पर लगाने में दिक्कत होगी और बहुत ही वाटरी पतला पेस्ट बनेगा तो भी ये बह के जाएगा स्किन पर से। तो इसीलिए आपको कुछ इस तरह की इसकी कंसिस्टेंसी रखनी है कि ये एक थिक सा पेस्ट बन सके। तो अब मैं इसमें थोड़ा सा रोज़ वाटर ऐड करूँगी। तो फ्रेंड्स, ये जो उपटन बनकर तैयार हुआ है, ये एक नेचुरल क्लिनज़र है। ये आपकी स्किन को अंदर और बाहर दोनों तरफ से क्लीन करेगा और इससे आपकी स्किन पर रगड़ लगने का, छिलने का कोई डर नहीं है और ये अच्छी तरह से स्किन पर लगे हुए रंग को निकाल देगा। इसे आपको अपने स्किन पर लगाकर हल्के हाथ से मलना है और जब ये हल्का हल्का सा सूखने लगे, ड्राई होने लगे तो ये अपने आप ही उतरने लगेगा। और इससे साफ़ करने के बाद, पानी से धोने के बाद आपको अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ ज़रूर करना है। इसके लिए आप नारियल के तेल का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर कोई आप जो मॉइस्चराइज़र यूज़ करते हैं उससे अपनी स्किन को ज़रूर मॉइस्चराइज़ करें।